कि दोस्तों कैसे हैं आप तो दोस्तों आज हमाँ पास एक हमारे सर्विस सेंटर वाले भाई हैं जो कि डिस्प्ले बदलने में शायद उनसे कुछ प्राब्लम हुई है तो उसकी वजह से मदरबोर्ड में दिक्कत हो गई है तो यह है वन प्लस का नॉट सी टू लाइट पाइपजी फोन है जोकी एलसीडी वाला इसपर डिस्प्ले है और इसमें लाइट चली गई है तो गाई इसमें जो है उन्होंने कोशिश करने मतलब करने ठीक करने कोशिश की गई है पर थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ है देखिए खुला उन्हें सबसे पिले इसका पत्ता कट चुका था और फिर इन्होंने जो यहां पर कुछ करने के चक्कर में यहां पर लाइट शॉट हुई और इसकी वज़े से फोन में जो है लाइट का इश्यू हो गया तो एक हमार पास देखिए बिल्कुल कंपनी का पार्ट आया है दाल में मादर बूड लगा करके इसमें आपको बताता हूं कि इसमें प्र martial क्या रही है देखिए इसमें दोस्तों बेक लाइट का प्रॉब्लम आया है और ये यहाँ पे इसमें डिस्पले का जो इशू है वो बेकलाइट नहीं आ रहा है उजाले में हम देख रहे हैं यह इसमें तो हमें इसका डिस्पले दिख रहा है जिसे कि मैं थोड़ी सी इसकी पन्नी हटा करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ देख सकते हैं वन प्लस आपको दिख सकता है यह देखिए देख सकते हैं आप इसकी प्रोसेसिंग भी चालू हो गई है चालू होने की देख सकते हैं आराम से इसमें दिख रहा है तो इसमें कुल मिला के जो इश्यू है वो बैक लाइट का इश्यू हो चुका है और इसके कोई ज्यादा टूटिरल अवेलेबल नहीं है और ना इसका बूस्ट कोईल है यह इसकी लाइट आईसी है तो आपके साथ फोन मतलब इस तरह से आता है तो आप डायरेक्ट यहां पर थोड़ा सक कट लगा करके ओपन कर सकते हैं ठीक है तो यह थोड़ा सा उनने हमारी हेल्प कर दिये क्योंकि सर्विस सेंटर के पास जो है इस तरह की च जो है चेक किया है तो यहां पर राइट ऑसी और डायोड और को क्वाइल और कैपसिटर्स मिलते हैं तो दोस्तों के बारे में इसकी मैटिक तो नहीं है ना hardware solution है तो हम इस IC के base पर हम hardware solution एक देख लेते हैं ताकि हमको यह पता चल जाए कि light का setting कैसा बना हुआ है देखिए यह जो चौटिंग वाला system होता है दोस्तों क्या होता है प्लस पे जो हाई वाल्टेज बनता है जो कि हमारे LCD के लिए करीबन करीबन 30 वाल्ट बनता मेरे और वी वीडियो में मैंने बताया है बावी स्वर्ट से तीस वर्ट तक बनता है तो ए इसी कंडिशन में देखे स्वाटिंग होती है तो होता यह है कि या तो जो है क्वाइल जेल जाती है या फिर जो है 80 परसेंट चांसेस होते हैं कि डायोड या फिर हमारा केपसीटर शॉट हो जाता है तो फिलाल डायोड के शॉट अने की जो चांसे से वह जादा है तो हम क्या करेंगे कि अभी कुछ भी नहीं हम हम के अब हाटवेर थोड़ा समझेंगे फिर उसके बाद इस्टेप बाइस्टेप जो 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 चीछ देखना चाहिए उसको वन बाइवन चेक करेंगे फिलाल मैंने यहां पर गलत तरीक से लगेते वो सही कर दिये क्योंकि हमको यहां से मायनस से लेकर के plus की लाइनों को ढूंडना है वो क्यों ढूंडना है क्योंकि हमको इसमें देखना होगा वो फिर हम यहाँ पर trace कर सकते हैं जो कि यहाँ पर किस वाली pin पर जा रहे हैं यह भी हमको पता नहीं है तो हम क्या इस पहले display से confirm करेंगे कि कितने नंबर पर pin पर जो है बज़र बज़रा है फिर यहाँ पर हम उसके according चेक करेंगे कि कितने नंबर pin पर हमको मिल रहा है यह देख लिए 40 pin का connector है ठीक है तो 20 नीचे 20 उपर है ठीक है तो हम सबसे पहले जो है यह confirm करेंगे कि इसमें माइनस प्लस पे supply आ रही है या नहीं आ रही है तो हम यह चेक कर लेते हैं तो आप गाइज हमने यहाँ पर डिस्प्ले को इस तरह से सेटिंग कर लिया है ठीक है और हम जो है यहाँ पर डんな मोड पर इसको ले लेते हैं वो सबसे पहले तो नीचे जो है में रही है या निए आ रही है तो उससाफ़ सर्थ Almighty पáticas उलींगे तो सबसे पहले हम मेरे काफी और वीडियो में मैंने बता चुका हूं में यहां पर मैं चेक कर रहा देता हूं अपको तो देखिए यह माइनस है यह भी बिल्कुल सेम माइनस है अब यहां पर में चेक कर लेते हैं तो देखिए गाइस एपर कुछ भी नहीं आ कि यहां हम क्रॉस बाई में चेक कर लेते हैं माईनस को प्लस बात करके को रीडिंग उसक्त नहीं नहीं है तो छल्स मादस कर दो मैं ने दोने घ्रट लगा अधरिक वाल्टेज ब्ना है जो है च्थी सी बात है है इसमें प्लस का जो врем वो शौ्ट हो चुका है आगे से लाइन कट चुकी है तो अब हम क्या गरें गे कि सब पूरे तो इसमें हमको जो प्रॉब्लम आ रहे हैं की माइनस दॉम को मिल रहा है जिसे हमें प्लस की जरूरत है तो हम यहां पे चेक करेंगे कि किस पिन पर आ रहा है क्योंकि यह मैं इसलिए बता रहा हूं था कि आपको आगे भी इस चीज का नौलेज हो जाए तो मैं बजर मोड पे इसको रख लेता हूं ताकि आपको बीप की का साउंड सुनाई दे और के तो दोस्तों फस्ट पिन परी इसकान मतलब की हमारी क मलाना लगेगी यहदि हम इसको इस तरह से इसमें लगाते हैं तो फ्रक्त पर हमारा जो है प्लास का है तो इस तरह से दोस्तों तो आप भी tracing करके यह confirm कर सकते हो कि plus कहा है माइनस कहा है यह एक्स वाई-जेट जितने भी आप इस तरह के काम करते हैं तो first तो हमें मिल चुका है अब हमें यह देखना है कि जो light का section और किस तरह से काम करता है क्या light का section बस यहीं से है हमें यह चेक करना होगा यहां पर इसकी line आ रही है या नियारी वो हम trace करेंगे उससे पेले हम थोड़ा सा इसका hardware solution एक बार देख लेते हैं किसी और का देखे लेंगे ताकि हमको यह confirm हो जाए कि किस तरह से इसका situation बनी है तो चलिए एक बार hardware solution देख लेते हैं तो दोस्तों यह हमने जो लिया है realme 2 का लिया है board और सेम इसमें जो ic का जो display light का solution दिया गया है वो बिल्कुल सेम है कोई भी अंतर परिवर्तन नहीं है देखिए हम सबसे पहले जो हमको problem आ रही है वह हम देखेंगे देखिए मान लेते हैं हम यह इसको one मान लेते हैं जो की orange line है वह हमारी a है ठीक है मतब प्लस का है देखिए led a हमारे जो cathode तो बिल्कुल हमारे minus के वह okay है तो हम यहाँ पर orange line को track करते हुए देख सकते हैं अभी हमें पता नहीं कि वहाँ पर कितने सारे component उसके साथ लगे हैं लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं लाइन डायोड और capacitor डायोड और उसके बाद जो है किस तरह से काम करती में बता जता हूं देखिए यहाँ से हमारा boost coil है यह एहम भूमी निबाती है जो 3.7V को 22-30V करने के लिए लेकिन उसके लिए जरूरी होती है यह IC ठीक है तो यह IC में यहाँ पर जो है 3.7V जाके इस IC को एक्टिवेट करता है boost के लिए फिर वो current जो है इसको boost करने के लिए इस coil में convert करता है boost करके और फिर यह diode से जाता है डायोड में इस तरह से voltage जाता ही है रिटन नहीं आता है यहां पर प्लस माइनस मिल गए है और या तो डायोड हमारा 100% इन दोनों में है और एसा होगा तो हम क्वाइल जब हम बनाएंगे light तो हो सकता है क्वाइल भी गरम हो क्योंकि इसके साथ यह भी खराब हो जाती है क्वाइल खराब होती है तो डिस्पले जब जब करता है वह हम बाद में उसकी problem देखेंगे सबसे पहले हमको जो है तो गाई सबसे पहले हम यह को पता करने ह है यहाँ पर कहां है हमको यह तो पता चल चुका है जा ना है यह यह हमसिता động हंब ठीक से देखना होगा जब जिसलिए कि यहां है पिक है तक तरह से लाइन है यान यहां पर ठ्रैक कर लेते हैं कि यहlando यहां तक करना पदेगा जो कि कहा है चाती है तो इसके लिए हम ठीक से चेक करेंगे फिर इसके बाद जो है हम पता कर लेंगे किसका गया कहा है तो ठीक है थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूं किस तरह से करना है हम बापीस से मेटर लेना पड़ेगा अब इसको बजर मोट पर रख दिया ताकि आपको साउंड सुनाई देगा ठीक है तो हम यहाँ पर प्लस का लगा लेते हैं और यहाँ पर चेक करते हैं क्या यहाँ पर देखे गाई क्योंकि हो सकता है कि यह डायोड खराब हो क्योंकि डायोड के बाद ही कैपसीटर से डायोड पर ही जाती यह लाइन यह आपको बताते हैं चलू में कैपसीटर से डायोड पर ही जाएगी गाई और कहीं नहीं जाएगी छोटी मुटी आसपास चीजों पर कैपसीटर पर जाए क्या है और मैंने या LCD से connect करके आपको बता रहा हूं क्योंकि hardware solution अविलेबली नहीं तो क्या कर सकते हैं तो देखिए दोस्तों यहां पर डिस्प्ले की रिडिंग मिल रही है आइसी से जैसा कि हमने स्कीमेटिक हाडवेर वह एक solution आपको दिखाया तो यहीं से दोस्तों यह आप बड़ा सा ट्रेक देख रहे हो यह ट्रेक है जो SLIDE की HIGH VALTED को इधर जाने देता है उल्टा नहीं आता है जब इसमें शॉर्ट सर्कृट होता है तो ही यह शॉर्ट सर्कृट होगा के तो फिर हम इसकि को चेंज करेंगे यहां पर भी रिडिंग नहीं आती है तो नियोंके सब्सक्रीख करेंगय। तो दोस्तों आपने देखा मैंने थोड़ा सा टच किया यहां पर कटर और उफर जो डायोट का हिस्सा रहता है मतलब बॉड़ी लेती वह तूटी गई है तो 99 प्रसेंट गाइज इस यहां से यह तक के कनेक्टिविटी इसकी तूट गई है तो हम एक कायम करते हैं यहां पर हम जो है इसके डायोट के दूसरे सीरे पर जो किफास इधर से सीरा है आप देख सकते हैं तो यहां पर हम क्या करेंगे कि हम डायोट की जो पीछे की वाली पिन है उससे हम रिडिंग लेते हैं तो हमको कंफर्म हो जाएगा कि डायोट सही है य आपको चेक करके बता रहा हूं तो आप देख सकते 3859 बेटरी चार्ज है और यहां पे जो है हमारे डायोट से वाल्टेज आउट नहीं हो रहे हैं मतलब कि हमारी क्वाइल पे भी वाल्टेज आ ही रहे होंगे 100% क्योंकि क्वाइल और यह सब जूड़ा हो रहता है सारा अधर है मैं ब्लेट की मदद ले लेता हूं इसको चेक करने के लिए कि यह देख सकते हैं यहां पर वाल्टेज आ रहा है और हमारे डायोट के जो आउट वाले हिस्से इन वाले हिस्से पर जो है वहां भी रीडिंग आ रही है थोड़ा वाल्टेज इसलिए कम दिखा रहा ह है क्योंकि दोस्तों यह जो है यहां पर लॉस कर रहा है करेंट का क्योंकि यह खराब है इसलिए तो हम इसको निकाल लेते हैं थोड़ा साउधा नीज है क्योंकि इसके पास में फ्लेश लगी है तो आप कुछ इससा ना करें कि इससे दिक्कत हो और यदि आईसी वगएर प तो आप फ्लेश को कवर करके काम करें यह निकालना हो तो वैसे तो मैं इसको आईरन से कोशिश करता हो निकालने की फिर जो भी होगा देखते हैं हम आगे है तो दोस्तों मुझे सेम साइज का बिल्कुल डायड मिल गया जो मैंने पहले निकाला था वह थोड़ा सा बड़ा था तो और अच्छे से इसको लगाना होगा तो आप वीडियो देखिए माइक्रोस्कोप में आपको अच्छे समझ में आएगा आपको में आपको में आपको अपको तो वाइस यहां पर मैंने डायोट को फिल ठीक से लगाया है क्योंकि इसमें इसके डायोट के नीचे होते हैं इसके पॉइंट तो बड़ी मुश्किल से लगता है वैसे फिक्स कर दिया है मैंने मशीन से भी थोड़ा सा हीट अप करके उसको जमा दिया है ठीक है तो अब यहां पर हम कैपसिटर पर रीडिंग चेक करने वाले हैं अभी हमने किसी भी तरह से इसको बैटरी नहीं लगाया ह है शरीव हम इसकी रीडिंग चेक करेंगे तो रीडिंग करने के लिए हम डायोड मौड पेस को ले लेते हैं और यहां पर इसको रीवर्ज बायज में चेक करना पड़ता है तो यहां पर देख सकते गाइस रीडिंग हमको मिल चुका है और कोई किसी भी तरह के इस पर शॉ यह reading obviously आईगी ही आईगी ठीक है अभी हम सिर्फ यह सारी चीजे चेक कर रहे हैं को शौटिंग वगरा तो नहीं बनी है और में इसकी जो है LCD लगा करके भी चेक कर लेता हूं उसके पॉइंट एप क्या वहां तक की connectivity हमारी प्रॉपर आ गई है या नहीं आ गई है यह सब चेक करना जरूरी है थोड़ी सी भी चुक होगी तो और बड़ा बड़ी भी शौटिंग हुई तो हमको पता चल जाएगा वैसे है कि थोड़ा था है कि टश करके हम देखेंगे है यसरि कुछ भी गरम नहीं हो रहा है अब हम जो है इसकी जो voltage है जब हमारे resistance हमको मिल गाए है तो voltage भी मिलेंगे ही मिलेंगे यह देख सकते हैं आप voltage भी इस पह आ गए हैं आप कब नीहीं हम डायरेक करे इसको चेक करेंगे तो हम इस पर जो है डिस्प्ले जो हमें दिया गया है वो ही हम डाइरेक्ट लगा के इसको चेक कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं अभी इसमें लाइट नहीं heiß अब इसका कारण एक ही हो सकता गाइज इसकी क्वाइल कoo चेक करना पड़ेगा हमें निकाल कर गरें क्वाइल जो है वूष्ट का काम करती है और वह निकाल देंगे तो भी हमको वल्टेज मिलते हैं जैसे कि हम इने आपको चाहें तो आप पीछे जाके जो है बापीस से उस जो मैप को देख सकते हैं फिलाल इस पर भी लाइट नहीं है हमको एक बार जो है क्वाइल चेक करना होगी निकाल करके क्योंकि तूट भी गई है वो सकता है क कि उसके वायर अंदर ये अंदर तूट गए हो या मिल गए हो या शॉटिंग हो कोई हो फिलाल क्वाइल गरम भी नहीं हो रही है तो हम जो है क्वाइल को निकालेंगे फिर उसके बाद चेक करेंगे क्वाइल को कि क्वाइल सही है या नहीं है तो दोस्तों यहां से डायोट से जो क्वाइल का पॉइंट है यहां तक हम चेक कर रहे हैं तो यहां से यहां तक की रिडिंग आ रहे हैं देख सकते हैं आप मिटर में मैं चेक कर रहा हूं यह देखे गाइस बता यहां पर यहां पर और आप मीटर में देखें और आप यहां ही से मैं इस क्वाइल के पीसे ले रहा हूं तो देखें किसी पी तरह का रिडिंग नहीं मिल रहा है यहां से मिल रहा है लेकिन यहां नहीं मिल रहा है अब हम इस क्वा और यह क्वाइल दोस्तों डेमेज होने से हो सकता है खराब होई है तो हम जो है इस क्वाइल को निकाल देंगे और फिर यहां की जगे नहीं लगाएंगे कि का दोस्तों देखिए मैंने इस तरह से इसको कवर कर लिया था इस पति से इस तरह से आप भी कर सकते हैं या फिर आप हीटिंग टेप लगा कर सकते हैं कि मैंने क्या किया देखिए यही से मैंनेकोट को निकालका दिया है और में जो 3 इसमें हरेट की साब्हों कर दी और एर कर दी दी में सेवंटी तो यह काफी ऐच्छे infarad कर लेते हैं कि मतलब लाइट हमारी बनी है या नहीं बनी है क्योंकि इसमें देखा जायाactory तो डियोड भी खराब हो जकता है या फिर कौईल खराब होती है तो जबजब करती है डिस्पले दी आपका फोन चालू भी हो जाता है तो light क्या होती कम जादा भी नहीं होती बिलकुल एक जिसी रहती है तो फिलाल अब हम यह देखेंगे क्या light में कोई issue तो नहीं आ रहे हैं या पूरा चालू होने देते हैं फिर इसकी हम लाइट को जो है देखेंगे क्या कम ज़्यादा तो नहीं हो रही है यह जरूर चेक करेंगे तो देख सकते हैं यह हमारा फोन बिल्कुल ओके हो चुका है यह देखेंगा इसको कम ज़्यादा लाइट हो रही है यह जो है पॉलेथीन इसमें लगा है उपर इसलिए आपको इसा दिख सकता है इस तरह से आप कोड लगा करके कर सकते हैं और लाइट कम ज़्यादा जरूर चेक करें लाइट में कुछ फ्लक्चुएशन तो नहीं हो रहा है यह जरूर चेक करें बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है दोस्तों किसा लगा है वीडियो आपको बताना जरूर दोस्तों आप कि इस पर आप मुझे अच्छा सपोर्ट देंगे और आपको कुछ सिखने को मिला होगा तो बिल्कुल दोस्तों अच्छे से काम कर रही है डिस्प्ले और हमारा फोन आपके सामने रिपेर हो गया इस्टेब बाइस टेब आप रिपेर करना बिल्कुल आप कर पाएंगे जो पिर उसके हिसाफ से आपको ये रिपेरिंग करना होगा तो कैसा लगा दोस्तों वीडियो जरूर बताना और कमेंट जरूर करना तो मुझे समझ मायागा कि आपको अच्छा लगा ये नहीं लगा तो ठीक है दोस्तों मिलते है नेक्स वीडियो में थेंक यू बाई